Welcome back to channel dear student. देखिए, आपके एग्जाम में ना राष्ट्रपति से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हर साल पूछे जाते हैं, ऐसा कोई भी साल नहीं है। पिछले सात आठ साल से हम देख रहे हैं कि आपके एग्जाम में राष्ट्रपति से संबंधित क्वेश्चन न पूछे, तो उन्हीं सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम इस एक वीडियो में बताएँगे आपको। आप इसको देखिएगा और यहाँ से मान करके चलिए कि डेफिनेटली 99% चांसेस हैं कि अगर राष्ट्रपति से इस बार भी क्वेश्चन पूछा राष्ट्रपति टॉपिक से, तो आप डेफिनेटली उसको सही करके आएँगे। ठीक है, चलिए अब ज़्यादा वक्त नहीं लेंगे क्योंकि एग्ज़ाम कल शुरू हो जाएगा। तो आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है कि संविधान का कौन सा अनुच्छेद कहता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आइए बात करते हैं। देखिए पहले ये ऑप्शंस हैं, ऑप्शन देखिए आप, उसके पहले हम आपको दो तीन पॉइंट बताते हैं। पहला पॉइंट यह है, ध्यान से सुनिएगा, राष्ट्रपति को भारत का प्रथम नागरिक माना जाता है। ठीक है, इतना पता है। दूसरा पॉइंट यह है कि राष्ट्रपति देश का सर्वोच्च संवैधानिक पद है। ठीक, तीसरी बात यह है कि राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बिना भारत में कोई भी कानून लागू नहीं हो सकता। तीन बात हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। और चौथी बात एक और याद रख लीजिएगा कि जब भी जनगणना शुरू हो जाती है, होती है ना देश में, तो पहला नाम किसका लिखा था? राष्ट्रपति का। इसलिए भी भारत को का प्रथम व्यक्ति राष्ट्रपति को कहा जाता है। इतनी बातें याद रखेंगे, चार बातें, पांच बातें होगी। यहाँ से अगर कोई क्वेश्चन पूछेगा तो बता देंगे, पक्का याद रखिएगा, ठीक है। अब इस क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अनुच्छेद बावन आर्टिकल 52 कहता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। कौन सा ऑप्शन सही रहेगा? ऑप्शन सी सही रहेगा। याद रखिएगा, अनुच्छेद बावन में कहा गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति के चुनाव में कौन भाग लेता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, राष्ट्रपति के चुनाव में कौन भाग लेता है, ठीक है। यह क्वेश्चन भी पूछता है कि कौन नहीं लेता है, उसकी चर्चा आगे करेंगे। पहले जानते हैं कि राष्ट्रपति के चुनाव में कौन भाग लेता है। यहाँ पर ऑप्शन ए सही हो जाएगा, संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, ठीक। ये ऑप्शन में तो इतना ही दिया है, मैं अपनी तरफ से और बताता हूँ। संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। उसके बाद राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य और केवल दिल्ली और पांडुचेरी के विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति बनने के लिए कौन सी योग्यता होनी चाहिए। राष्ट्रपति बनने के लिए कौन सी योग्यता होनी चाहिए? तो सबसे पहली बात की यह है कि जो भी इंसान राष्ट्रपति बनने जा रहा है उसकी आयु कम से कम 35 वर्ष की हो। कितनी आयु होनी चाहिए? 35 वर्ष। और दूसरी बात यह है कि दूसरी या पहली जो भी मान लीजिए कि वह भारत का नागरिक होना चाहिए, भारत का नागरिक होना चाहिए और आयु कितनी होनी चाहिए? 35 वर्ष होनी चाहिए, ठीक है। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। राज्यसभा का सदस्य चुने जाने योग्य हो, इससे कोई मतलब नहीं है, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। पहला जो कंडीशन है वो भारत का नागरिक हो, दूसरा है कि 35 वर्ष की आयु हो, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? ठीक ना, जब पूछता है कि कौन सा कथन सही है तो बताने में आसान रहता है, लेकिन जब भी पूछे कि कौन सा शब्द कथन जो कि गलत है तो वहीं सावधान हो जाइए, क्योंकि आपको कंफ्यूज करेगा ऑप्शन। चलिए देखते हैं क्या है यहाँ पर ऑप्शन में। क्या कह रहा है कि राष्ट्रपति के चुनाव में राज्य विधानसभा के निर्वाचित और मनोनीत सदस्य भाग लेते हैं। गलत है, यहीं पर ऑप्शन ए काट दीजिए, बाकी पढ़ने की जरूरत नहीं है। ऑप्शन ए गलत ही पूछ रहा है ना, तो गलत ए है। क्यों गलत है सर? देखिए हम आपसे बता चुके हैं, हम आपसे बता चुके हैं कि कौन कौन लोग भाग लेते हैं। संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य और केवल दिल्ली और पांडुचेरी के विधानसभा के जो है कि निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए में क्या कह रहा है कि मनोनीत सदस्य भाग लेते हैं, इसलिए यह गलत है। मनोनीत सदस्य आपको पता है कि 12 सदस्यों को राष्ट्रपति मनोनीत करता है, तो अगर मनोनीत सदस्य ही अगर चुनाव में भाग लेने लगे, वोट करने लगे, तब तो राष्ट्रपति वो जीत ही जाएगा। क्योंकि भाई जिसको राष्ट्रपति मनोनीत करेगा, अब हम ही राष्ट्रपति हैं, आपको सांसद बना दिए तो आप हमें ही वोट न देंगे, हमने आपको इतना बड़ा पद बना दिया, इतना इतना बड़ा आदमी बना दिया, तो आप वोट किसको देंगे? हम ही को देंगे। इसलिए मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, क्या क्वेश्चन कह रहा है सर? निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? कौन सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन नंबर क्या है? सी सुमेलित नहीं है। अनुच्छेद 60, राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया, राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया यह गलत है, जबकि अनुच्छेद 60 में यह महाभियोग नहीं है। अनुच्छेद 60 में शपथ ग्रहण, क्या है? शपथ ग्रहण। एक चीज और बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें देख लीजिएगा, ऑप्शन नंबर डी में जो दिया हुआ है 123, अनुच्छेद 123 कहता है कि राष्ट्रपति के अध्यादेश लगाने की शक्ति, अध्यादेश जारी करने की शक्ति। क्वेश्चन पूछता है कि भारत का राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के तहत अध्यादेश जारी कर सकता है? तो अनुच्छेद 123, यानी ऐसे याद करेंगे, देखो याद अभी अभी याद हो जाएगा, वन टू थ्री अध्यादेश जारी। मतलब समझिएगा, जैसे मान लेते हैं कि रेस कोई भी चीज़ जारी करते हैं, शुरू करते हैं, तो जैसे बच्चों की रेस शुरू करते हैं तो बोलते हैं वन टू थ्री गो बोलते हैं ना, तो एक दो तीन गिनने के बाद ही ना जारी किया जाता है, तो वैसे ही एक दो तीन अध्यादेश जारी। ठीक है, याद रखिएगा, जैसे भी आप याद रखें, हमें तो ऐसे ही याद हो गया है। वन टू थ्री अध्यादेश जारी। भारत का एक महान्यायवादी होगा किस अनुच्छेद में लिखा है? तो यह अनुच्छेद छिहत्तर में लिखा है, यानी 76 में लिखा है कि भारत का एक महान्यायवादी होगा, 76। नेक्स्ट है कि राष्ट्रपति का पद किस तरीके से खाली हो सकता है?
तो राष्ट्रपति का पद यदि उसका कार्यकाल समाप्त हो जाए तब खाली हो सकता है, या कि फिर त्याग पत्र दे दे राष्ट्रपति तब उसका पद खाली हो सकता है। तो केवल ए और बी सही हो जाएगा, ठीक है। सिर्फ महाभियोग वाली सिस्टम नहीं है, मतलब और भी तो ऑप्शन है, या तो कार्यकाल खत्म हो जाए या तो त्याग पत्र दे दे, और महाभियोग है लेकिन यहाँ पर सिर्फ शब्द लगा दिया इसलिए सी नहीं सही होगा, बल्कि ऑप्शन नंबर डी सही होगा, केवल ए और बी। महाभियोग ला करके भी राष्ट्रपति को हटाया जाता है, ठीक है, लेकिन सिर्फ लग गया ना कि सिर्फ वही है, नहीं तो अलग बात है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है। अब बताइए, फिर यहीं पर भी नेगेटिव पूछ दिया तो ध्यान से देखना पड़ेगा। देखिए कह रहा है कि अनुच्छेद सी जो है, सॉरी ऑप्शन जो सी है वो कह रहा है कि अनुदान की कोई भी मांग राष्ट्रपति की सिफारिश के बिना की जा सकती है। यही क्वेश्चन, यही ऑप्शन गलत है। जबकि कोई भी जो अनुदान की को, अनुदान की कोई भी मांग राष्ट्रपति की सिफारिश के बिना नहीं की जा सकती, ठीक है। चलिए यह क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, समझ लीजिएगा। राष्ट्रीय आपात की व्यवस्था किस अनुच्छेद में की गई है? तो राष्ट्रीय आपात की जो व्यवस्था है डियर स्टूडेंट वह किसमें की गई है? अनुच्छेद बावन में की गई है। किसमें की गई है? अनुच्छेद बावन में, राष्ट्रीय आपात, ठीक है। देखिएगा राष्ट्रीय आपात कब लगता है देश में? जब देश लड़ाई की स्थिति में हो, जब देश आक्रमण की स्थिति में हो, जब विद्रोह हो चुका हो देश में, या कोई देश आक्रमण कर रहा है या लड़ाई कर रहा है, तो वहां पर क्या लगेगा? राष्ट्रीय आपात लगेगा, ठीक, याद रखिएगा। क्वेश्चन अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के बारे में भी पूछता है, 356 यह क्या है? तीन सौ छप्पन कहता है कि राष्ट्रपति राज्य में राष्ट्रपति शासन लगा सकता है। अगर राष्ट्रपति को लगता है कि फलाने राज्य में, जैसे उत्तर प्रदेश में, अगर राष्ट्रपति को लगा कि उत्तर प्रदेश में शासन व्यवस्था सही नहीं चल रही है, वहाँ पर शासन सरकार बनाने में दिक्कत आ रही है, तो वह वहाँ के राज्यपाल को हटा करके राष्ट्रपति शासन लगा सकता है। इतना अधिकार है राष्ट्रपति के पास, ठीक है। तो तीन सौ छप्पन बताता है राष्ट्रपति शासन, ठीक है। तीन सौ बावन बताता है राष्ट्रीय आपात, और तीन सौ साठ भी पूछता है। तीन सौ साठ जो है वह वित्तीय आपात बताता है। तो तीनों को याद रखिएगा, बहुत से स्टूडेंट होंगे जिनको याद भी होगा, वित्तीय आपात या आर्थिक आपात, ठीक है। वित्तीय मतलब पैसे रुपए की कमी, गरीबी आ गई तो वित्तीय आपात लगेगा, ठीक ना। शासन व्यवस्था नहीं सही चल रही है, राज्य में दिक्कत है तो राज्य में राष्ट्रपति शासन तीन सौ बावन। और देश में कहीं लड़ाई या विद्रोह की बात आ गई या कहीं आक्रमण की बात आ गई, कोई किसी देश ने अटैक किया, देश में अगर कहीं खलबली है तो वहां पर राष्ट्रीय आपात लगता है तीन सौ छप्पन। तो छप्पन, बावन, साठ, इन तीनों को आप याद रखिएगा क्योंकि यहां से क्वेश्चन डायरेक्टली पूछ लेता है। तो डियर स्टूडेंट आपके लिए आज राष्ट्रपति शासन से, सॉरी राष्ट्रपति जो टॉपिक है ना, उससे जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में, खास करके हमने सभी को कंप्लीट करा दिया है। तो कोई भी डाउट हो उसके बावजूद तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इसके बाद कमेंट बॉक्स में जाइएगा, सॉरी डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, डिस्क्रिप्शन में हम आपको एक वीडियो रखे हैं। डिस्क्रिप्शन में पहले ही आप देखेंगे तो एक वीडियो हम वहां पर आपके लिए छोड़ दे रहे हैं, और वह वीडियो ये है कि पैसेज को कैसे solve करें। डियर स्टूडेंट, आप एग्जाम में एयरफोर्स में एग्जाम देने जाएंगे तो इंग्लिश आपको ज़रूर देखना होगा, देना होगा, चाहे आप एक्स ग्रुप के हों या वाई ग्रुप के हों या एक्स वाई बोथ के हों, तो इंग्लिश करना होगा। इंग्लिश में पैसेज जो होते हैं ना, पैसेज से चार क्वेश्चंस आते हैं डेफिनेटली, तीन या चार क्वेश्चन, तीन या चार नंबर आपको बन जाएंगे उस वीडियो को देखने के बाद। चूँकि वक्त कम है तो फिर से हम चीज़ें नहीं, चीज़ें नहीं समझा सकते हैं, इसलिए आपको वह वीडियो दे दे रहे हैं जिनको देख करके आज ने सैकड़ों बच्चा, सैकड़ों बच्चों ने आज तक उसको मतलब पास किया, क्रैक किया है, पैसेज को solve किया है। आप उस वीडियो को देखिए, उसके बाद उस वीडियो में कमेंट कीजिएगा, कमेंट आएगा तब हम जानेंगे कि आप जा करके देखें, जरूर देखिएगा। चार नंबर, एक दो तीन नंबर की बात नहीं कर रहे हैं, चार नंबर आपका इंप्रूव हो सकता है, ठीक है। तो जाइए उस वीडियो को देखिए, बाकी कोई डाउट हो तो पूछ लीजिएगा। मिलेंगे फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।